हेलो फ्रेंज उमा किचिन में फिर से स्वाधत है आज हम बनाएंगे कुर्फिया एस्क्रीम चलिए विडियो स्टार्ट करते हैं हम हाप केजी दूज ले लिए हैं इसको गरम भी किये हैं चलिए बनाते हैं कड़ाई गरम उने दिये हैं अभी थीनी ले लेंगे तीन चमर्च इसका करेमल बना लेंगे थीनी देखिए पूरा गल गिया है जैस को स्लो करके करना इसको लुट पूरा जल जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा तो थीनी पूरा गल गिया है अभी इसमें हम आस्टे आस् कर देंगे जुट को डरने से पूरा गिठा पन आ जाएगा मगर आप डरियर मत जैसे जुट गरम होगा अच्छा इसी में अधा पन पिगल जाएगा उससी में प्राव दूद डाल दे रहे हैं अभी दूद को इसे करके गरम करके इसको हम पूरा सुखने जेंगे आधा कर तूट कुछ दिखें कितना सा उबल रहा है अभी। इसमें हम डाल देंगे गयास को सलो किया है मील्क पाउडर जनी से ट्रेस्ट लगता है। यह मलेट को कि अगेया usta में जा बाल हैं तेघने, 6 लेश हिर दो उदय डिखे से एह ड़ने लाच हों ड करें लेख रहें कर दो प्रिदे में ऐभे जा दालें वहां तोटो एलाज को डाल गाल अब इसको आख सुखने तर दाने हैं कि अमें बम हैं। कर दोड़ निटाल के थंड़ा दूर रखे थे इसको अभी दूद देखे अच्छा से इसको आम गोल लेंगे इसको अच्छा से गोल लिये हैं जो देखिया मेरा पुरा आधा हो गया है अभी इसमें थोड़ा थोड़ा कॉन्फलोर देके हम इसको चलाते रहेंगे इस ऐसी चलाते रहेंगे यह हो गया है अभी हम गैस बंद कर दे रहें इसको थंड़ा होने का बाद हम दिखाएंगे आपको अस्क्रीम का मोल्ड में अभी डाल देंगे थंड़ा हो गया है इसको डाल के हम आठ नौ गेंटा के लिए फ्रीजर में रख देंगे ऐसे गर्मी का दीन अभी बहुत ही है आमनों का गर्मी गिरा है आप ऐसे घर में बना के अब कुल्पी खा सकते हैं पूरा हम भर लिया है अभी इसका ठिप्पी लगा ले रहे हैं आइस्क्रीम का जो लकड़ी एसा वाला मिलता है सब तुकामी मिलता है तो एसा वाला आप लोग खरीत लीजेगा अभी इसमें डाल दे रहे हैं आइस्क्रीम जम गिया है अभी हम पानी का उपर रख्या है ताकि आसानी से निकल रहा है अभी इसको हम निकाल ले रहे हैं पानी का अभी साइट कर दे रहे हैं अभी दिखाते आपको कितना अच्छा आइस्क्रीम जमा है कितना आसानी से निकल गिया दिखिए सब हम पलीट में निकाल ले रहें गर्मी कर सीजन में ऐसे आप आइस्क्रीन बना सकते हैं कितना अच्छा बना इसमें आप चाहे काजु भी दे सकते हैं पिस्टा आप दे सकते हैं तो एसे गर्मी में बनाएए आपको वीडियो कैसा लगा लाइक से सब्सक्राइब कर जीजिए बाइबाइब